तो चलिए दोस्तों शुरू कहते हैं मैं डॉक्टर नाना आप लोगों को में रेट्यूब चैनल पे बहुत सौगत है और आज का जो टॉपिक मैंने पिक किया है वो है बीबी एफ बीबी एफ का मतलब है बोन ब्रेक्स फीवर हड़ी तोड बुखार हिंदी में इसको कहते है और ये जो हड़ी तोड बुखार है ये तीन ऐसे फीवर होते हैं जिसमें कि ये सिम्टम नजार आता है तीन ऐसे फीवर जैसे कि प्लेइन वाइरल फीवर हो सकता है डंगी हो सकता है या आपका चिकनगुनिया हो सकता है तो हड़ी तोड बुखार में होता क्या है कि इसमे बहुत ज़दा पेन, severe पेन हड़ियों में, सारे joints में पेन हो जाता है, muscles में पेन हो जाता है, तो ये बहुत ही prominent symptom है, उसके साथ साथ आपको nausea sensation होगा, vomiting sensation होगा, जी मिचलाएगा, उल्टी होना, और उसके साथ साथ जैसे आपका rashes निकलाएंगे, दाने भी निकलाते हैं, और बहुत ज़दा tightness, बहुत ज़दा restlessness, ये भी feel होगा, तो ये सारे बहुत ही prominent symptom है, bone break fever जो भी आएगा, तो मैं next वीडियो में आपको डेंगे और चिकनगुनिया के बारे में बताँगा, लेकिन इसमें plain viral fever के लिए मैं बता रहा हूँ कि जिसमें आपने test करवाया, आपको ना डेंगे निकल के आता है, ना ही चिकनगुनिया निकल के आता है, दोनों negative आता है, तो ये एक plain viral fever है, लेकिन जो आज के season के हिसाब से, ये बहुत ही ज़ादा लोगों में पाया जा रहा है, क्योंकि immune system इसमें बहुत ज़ादा कम हो जाता है, तो इसमें homeopathic medicine कौन सी है, व दो बच्चे हैं, उनको दे सकते हैं, तो ये बहुत ही number 1 की top grade की medicine है, second number की medicine है, वो है the stocks, ये भी 200 आप बड़े को दे सकते हैं, और 30 potency आप बच्चों को दे सकते हैं, तो ये medicine से, जो joints pain है, वो उसमें आपको बहुत ज़ादा relief मिलेगा, fever भी जल्दी उतर जाएगा, और joints pain इसमें जितनी भी muscle pain है, joint pain है, वो बिल्कुल बहुत जल्दी relax आपको मिल जाएगा, तो ये दो medicine आप घर में जरूर रखिए